नमस्ते।
नमस्ते।
नमस्ते सर, કેમ છો?
આપણે એવા ને એવા। हाँ बताइए।
सर सर हमारी टीम एजे पॉलिटेक्निक अहमदाबाद से है। हमारी टीम का नाम है हाइब्रिड सिक्योरिटी। हमारी टीम के लीडर है पार्थ। हमारी टीम में है धार्मिक, जय, आयुष एंड जीत। हमारी टीम ISRO बेस्ड प्रोजेक्ट पे काम कर रही है और उसका एक्सप्लेनेशन आपको जय देंगे।
नमस्कार सर।
नमस्कार।
सो, हम लोग हम लोगों का जो प्रोजेक्ट है वो है कि ISRO का जो moon लैंडर है वो जैसे कि चंद्रयान थ्री लैंड हुआ था, वो बहुत सक्सेसफुली लैंड हुआ था। सो, हमें ISRO ने जो अभी इमेजेस प्रोवाइड की है वो है मध्यम रिजोल्यूशन वाली। सो, वो इमेजेस को हम सुपर रिजोल्यूशन में कन्वर्ट करेंगे इमेज प्रोसेसिंग और एआई की मदद से। सो, वो जो इमेजेस हमें मिलेगी उस इमेज से हम हजार्ड मैप बनाएंगे, मतलब कि जो moon पे क्रेट्स है, क्रेटर्स है और बोल्डर्स है वो सब कहाँ पे है और क-, हाँ, उसके हिसाब से हम कहाँ पे सेफ लैंडिंग कर सकते हैं वो मिलेगा हमें। और वो दोनों चीज़ों से हमें मिलेगा कि जो, अ, नेविगेशन पाथ है वो प्रोवाइड करेंगे कि हमारा अर्थ से moon तक का जो पाथ है वो प्रोवाइड होगा कि कहाँ हम सेफली लैंड कर सके। सो, उसके लिए हमारा प्रोजेक्ट है और हम एस आई एच और इंडिया को thank you कहना चाहते हैं ये चीज़ के लिए।
आप लोग वहाँ कभी ISRO के लोगों से मिलने गए, ISRO में जो साइंटिस्ट काम करते हैं उनसे कभी चर्चा की, इस विषय में उनसे कोई गाइडेंस लिया, ऐसा कोई प्रयास किया क्या?
सर एक बार मैं लाइक छोटा था तब गया था ISRO पे और तब मैंने ये चीज़ें जानी थी यहाँ की और उसकी वजह से लाइक बहुत अच्छा फील हुआ था। फिर यहाँ पे मैंने देखा कि ये प्रोजेक्ट में प्रॉब्लम आईडी में है तो हमें लगा कि क्यों ना यही हम ले चूज़ करें।
देखिए, जो स्टार्टअप वाले हैं, जरा आप एक बार ऑनलाइन जाएंगे तो काफ़ी स्टार्टअप्स हैं जो आजकल space में काम कर रहे हैं।
जी सर।
जी सर।
अगर आप उनसे भी कांटेक्ट करेंगे तो हो सकता है आपके नए नए आइडियाज़ वो इंक्यूबेशन और बाद में स्टार्टअप के रूप में बहुत बड़ी मात्रा में उपयोगी हो सकते हैं।
जी सर।
और आप तो जानते हैं कि भारत का space प्रोग्राम आज पूरी मानवता के लिए उम्मीद की किरण बन चुका है।
जी सर।
जी सर।
चंद्रयान तीन ने भारत को चंद्रमा पर लैंड कराया। ये सफलता सिर्फ इतनी ही नहीं है, इसने भारत के प्रति दुनिया का नजरिया ही बदल दिया है। दुनिया में ये भाव और सशक्त हुआ है कि भारत कुछ भी कर सकता है। आप जैसे अनेक युवा साथी जो देश के space सेक्टर में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, उनके लिए ये बेहतरीन टाइम पीरियड है। space टेक आधारित इकोनॉमी के लिए आने वाले दशक बहुत अहम होने वाले हैं।
इसमें भारत अग्रणी देशों में हो, इसलिए हमने बीते 10 वर्षों में बड़े रिफॉर्म्स किए हैं। युवा शक्ति को अधिक अवसर देने के लिए space को प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल खोला गया है। हमने ISRO की फैसिलिटीज को युवा स्टार्टअप्स के लिए ओपन किया है। आज इन space जैसा संस्थान हमारे पास, और मैं आपको चाहूँगा कि इन space का हेडक्वार्टर वहीं है, आप जरूर एक बार उन लोगों से भी मिलिए।
जी सर।
जब हम space टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो ये सिर्फ space साइंस तक सीमित नहीं है, इससे रोजमर्रा की अनेक समस्याओं का समाधान होता है।
जी सर।
इसलिए space में जिसको महारत है वो निश्चित रूप से दूसरी टेक्नोलॉजी में भी अग्रणी, यानी फर्स्ट रो में रहने वाले हैं। चलिए, मेरी आप सबको शुभकामना है।